जय हिंद दोस्तों, वेलकम है आपकी अपनी रीजनिंग की क्लास के अंदर। तो चलिए बेटा रीजनिंग की क्लास को स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो सभी बच्चे बेटा जल्दी से जल्दी लाइव जुड़ जाएँ। तो क्लास को स्टार्ट करेंगे और टॉपिक अपना जो चल रहा था डाइस के बारे में बेटा, तो उसको आगे लेकर चलेंगे। तो आज रीजनिंग के अंदर जो डाइस का चैप्टर लगा रखा था, डाइस बोले तो बेटा पासा, तो मैंने फर्स्ट क्लास इसकी जा चुकी है बेटा, उसके अंदर मैंने आपको बता दिया था कि जो डाइस होता है, जो पासा होता है, उसके यानी कि ये बनता कैसे है। पहले भी बता दिया कि ये बनता है एज को मिलाकर, कॉर्नर को मिलाकर और आपका फेस को मिलाकर, इन तीनों को मिलाकर इस पासे का निर्माण होता है। ये आपको पहले के वीडियो के अंदर आपको करवा दिया था। उसके बाद देखिए, अब आपसे क्वेश्चन बताया था, यहां से क्वेश्चन निकल सकते हैं कि एक पासे की जो एज होती है, कॉर्नर और फेस, कितने फेस होते हैं बेटा? छह फेस होते हैं बताया था, और आठ इसके कॉर्नर कोने होते हैं और बारह इसकी एज यानी कोरें होती हैं। इनको मिलाकर एक पासा बन जाता है बेटा। तो ये मैंने आपको बता दिया था। उसके बाद मैंने आपको बताया था, थोड़ा ब्रीफली स्टोरी सुना रहा हूं बेटा। उसके बाद में बताया था कि जो डाइस होती है दो प्रकार की होती है बेटा, एक तो सिंपल डाइस, क्या कहेंगे, एक तो आपकी सिंपल डाइस जिसको आप कहते हो साधारण पासा, और एक मैंने आपको बताया था स्टैंडर्ड डाइस बेटा, एस डी, स्टैंडर्ड डाइस यानी कि मानक पासा। तो मैंने बताया था कि डाइस दो प्रकार की होती है, एक तो साधारण पासा और एक मानक पासा। और इसके साथ ही मैंने आपको बताया था कि एक पा, एक पासे के बेटा टोटल छह फेस होते हैं, तो आप एक टाइम के अंदर सिर्फ दो ही, तीन ही देख पाते हो। अब आपको देखो, ये मैंने एक पासा बनाया है, इसके तीन फेस आपको दिखाई दे रहे हैं, तीन बेटा इसके पीछे हैं, यानी तीन, चार और दो, तीन फेस आपको सामने दिखाई दे रहे हैं, तीन इसके पीछे लगे हुए हैं। तो कहने का मीनिंग क्या है, तो आप एक टाइम के अंदर इस पासे के सिर्फ तीन पलकों को देख सकते हो, तीन सतह को देख सकते हो, तीन इसके अपोजिट होंगी, विपरीत होंगी, जो आप में एग्जाम के अंदर पूछी जाएगी। वो आपसे यही पूछेगा कि तीन के पीछे कौन सी पलक छुपी हुई है, यानी कि दो के विपरीत अंक कौन सा होगा, चार के पीछे वाली पलक कौन सी है। इस तरह से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो मैं टॉपिक को लेके आगे बढ़ूंगा बेटा। ये वाली चीजें मैंने वीडियो पढ़ी है, आप रिकॉर्डेड क्लास वहां पर देख सकते हो। तो आज का जो टाइप रहेगा, आज हम करेंगे यानी कि दो पासे वाले सवाल। आज का जो टाइप है दो पासे वाले सवाल। उस क्लास के अंदर हमने सीखा था कि एक पासे वाले सवाल यानी वन डाइस, जब क्वेश्चन में एक पासा आ जाए और उसके आंसर कैसे बताने हैं वो उस क्लास के अंदर करवा दिया गया था। तो आज करेंगे बेटा कि जब दो पासे आपको दे रखे हो तो आप उनके आंसर तक कैसे पहुंचोगे। तो ध्यान देना बेटा, जब भी दो पासे वाला सवाल आ जाए तो ध्यान रखना बेटा वो तीन टाइप के क्वेश्चन बनेंगे बेटा, ध्यान रख लेना, यहां लिख देता हूं, तीन टाइप के क्वेश्चन बन जाएंगे। जब भी दो पासे वाला सवाल आ गया तो वो तीन प्रकार के क्वेश्चन होते हैं बेटा। अब ये आपने देखना है कि ये तो पता चल गया कि दो पासे वाला सवाल आ गया एग्जाम के अंदर, अब आप उसको करना कैसे है वो चीज अभी क्लियर कर दूंगा बेटा। ध्यान रखना, कभी भी लाइफ में नहीं भूलोगे। तो आपने याद कैसे रखना है, जब भी दो पासे वाले सवाल आ जाएं तो आपने याद रखना है, एक तो आएगा बेटा नो कॉमन, नो कॉमन को बोलोगे, नो कॉमन का मीनिंग अभी डिफाइन करूंगा बेटा, बिल्कुल एक्सपेरिमेंट करेंगे, नो कॉमन। उसके बाद बेटा वन कॉमन, इसके मीनिंग अभी बताऊंगा, एग्जांपल लेके करेंगे बेटा, वन कॉमन। उसके बाद करेंगे बेटा टू कॉमन। बस इनमें से ही क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर देखने को मिलेगा, नो कॉमन, वन कॉमन और टू कॉमन बेटा। अभी समझाता हूं, देखते चलिए सभी बच्चे एग्जाम्पल के माध्यम से, ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा। ये लो मैंने दो दो डाइस ले लेता हूं बेटा। अब इसमें नंबर डाल देते हैं। ये लो बेटा। अब सभी बच्चे पहले तो इन क्वेश्चनों को देखिए। ये आपका पहला टाइप बेटा, ये आपका सेकंड टाइप और ये आपका थर्ड टाइप। अब आप इन एग्जाम्पलों को देख के आपको पता चल गया होगा कि मैंने टू पासे वाले सवाल के अंदर ये तीन टाइप कैसे लिखे। देखो नो कॉमन, नो कॉमन का मीनिंग है बेटा कि जो इस पासे में अंक है वो इसमें नहीं है। देखो एक इसमें है, इसमें नहीं है, छह इसमें है, इसमें नहीं है, तीन इसमें है, इसमें नहीं है। इसको कहेंगे नो कॉमन, यानी दोनों पासों के जो अंक हैं वो अलग अलग हैं बेटा। समझाया? चलो वन कॉमन का मीनिंग होता है देखिए चार इसमें है, इसमें नहीं है, छह इसमें है, इसमें नहीं है, लेकिन तीन इसमें है और बेटा इसमें भी है, यानी एक अंक कॉमन है, तीन इसमें भी है और इसमें भी है, इसको कहेंगे वन कॉमन वाले सवाल। चलिए टू कॉमन का मीनिंग है, देखो दो इसमें भी है, इसमें भी है, तीन इसमें भी है, इसमें भी है, इसको कहेंगे दो कॉमन वाले सवाल। तो ये आपको अभी तक मैंने जो ये लिखा है सारों के दिमाग में सेट हो गया होगा, बिल्कुल धीरे धीरे बता दिया कि दो पासे वाले सवाल जब भी एग्जाम में आ गए तो वो तीन प्रकार के ही आएँगे, चाहे आप कोई भी बुक उठा लो, चाहे कोई भी आप बेटा जितने भी पीछे एग्जाम हुए हैं उनको उठा के देख सकते हो। जब भी दो पासे वाला सवाल आ गया तो इनसे बाहर नहीं आएगा, पहले बता देता हूं। अब मेन मुद्दा है, ये तो आपको क्वेश्चन की पहचान करनी आ गई, यानी पहले क्वेश्चन की पहचान, दूसरे तीसरे क्वेश्चनों की हो गई पहचान बेटा। अब मेन बात है कि आंसर कैसे निकालोगे। अब इधर देखना बेटा, जब भी क्वेश्चन आ गया नो कॉमन का, नो कॉमन में आपने आंसर कैसे बताना है, ऊपर के विपरीत ऊपर वाला होगा बेटा, लेफ्ट के विपरीत राइट वाला होगा और राइट के विपरीत लेफ्ट वाला होगा। ये वाली चीज ध्यान रखना, ऊपर के विपरीत ऊपर वाला होगा, राइट के विपरीत लेफ्ट वाला होगा और लेफ्ट के विपरीत बेटा राइट वाला होगा। तो अब आप जो भी आंसर पूछा गया, तो अब आपसे कोई पूछे कि एक के विपरीत क्या होगा, तो एक के विपरीत बेटा चार होगा। अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता एक के विपरीत अंक कौन सा होगा, तो आप आंसर दे देते चार। छह के विपरीत पूछा जाता तो आप देखो ऐसे करो ना, आपका ये लेफ्ट है ये राइट है, तो इस पासे का ये छह तो लेफ्ट हो गया और ये पांच राइट हो गया, तो छह के विपरीत पांच बोल दोगे और तीन के विपरीत बेटा दो। ये लो सारे ही आपके आंसर निकल चुके हैं। तो अच्छी तरह से आपको समझ में आ गया होगा, जब भी नो कॉमन का क्वेश्चन आ गया एग्जाम के अंदर तो आपने कैसे करना है, ऊपर के विपरीत ऊपर वाला लिख दोगे, लेफ्ट के विपरीत राइट वाला लिख दोगे और राइट के विपरीत लेफ्ट। सबसे आसान टाइप ये है नो कॉमन वाला, आसानी से आप आंसर बता सकते हो बेटा। चलिए अब बात करूंगा वन कॉमन वाला। जब एक कॉमन वाला आ जाए तो क्या करोगे, इधर ध्यान देना सभी बच्चे, जब भी वन कॉमन वाला आ गया तो आपने क्या करना है, जो कॉमन है उसको बेटा पकड़ के बांध दीजिए, उस पर राउंड सर्कल लगा दीजिए। जो भी कॉमन है उसके ऊपर बेटा आपने राउंड लगा देना है, सर्कल लगा देना है। अब इधर ध्यान रखना सारे बच्चे, इस क्वेश्चन को मैं कैसे सोल आउट करूंगा ये आपने सीखना है। वन कॉमन वाला, जब एक अंक कॉमन आ जाए तो कैसे सोल आउट करोगे? तो आपने करना क्या है, जो कॉमन है उसको पकड़ के बेटा बांध देना है, राउंड लगा दीजिए। तीन कॉमन था, तीन इधर भी था और तीन इधर भी था, पकड़ के इसको सर्कल लगा दिया बेटा, राउंड कर दिया। अब इधर देखो, अब आपसे कोई पूछे कि जिसको आपने राउंड किया है, तीन को राउंड किया है, इसका ही आंसर बताओ। अगर आपसे पूछ ले कि जिसको राउंड, जो कॉमन है उसका ही आंसर बताओ, आपसे एग्जाम में पूछा होता, आपसे कहता कि तीन के विपरीत अंक बताओ, तो ध्यान देना बेटा, तीन के विपरीत अंक आपको ये तो पता है टोटल छह अंक होते हैं, एक दो तीन चार पांच और छह। अब इधर देखो सभी बच्चे, अब तीन के विपरीत तीन खुद तो बेटा हो नहीं सकता, खुद को तो छोड़ दो। उसके बाद इन दोनों में देखो कौन सा अंक गायब है। देखो बेटा चार भी है, छह भी है, पांच भी है, एक भी है। गायब आपको कौन सा नजर आ रहा है? ध्यान से निगाह मारो बेटा, गायब आ रहा है दो, तो तीन के विपरीत जो आंसर आएगा वो आ जाएगा जो ऊपर वाले दोनों पासों में गायब है बेटा। ये चीज ध्यान रखना, कौन सा आएगा? जो गायब है। अब देखो जिसको राउंड किया, तीन को राउंड किया, तो तीन के विपरीत वो अंक आएगा जो इन दोनों पासों में गायब है। देखो एक, एक अंक होता है, एक तो दे रखा है, दो गायब है, दो नहीं दिख रहा ऊपर देखो, इसलिए तीन का आंसर क्या आ जाएगा? दो आ जाएगा। अब बाकियों का पूछ ले तो अब ध्यान रखना बेटा, अब आप जो ये सर्कल मारा है, इधर भी तीन पर और इधर भी तीन पर, अब आपने चलना है, चाहे तो चलो घड़ी की दिशा में, जैसे घड़ी की सुइयां घूमती है, चाहे आप चलो घड़ी की विपरीत दिशा में, दोनों में से जो मर्जी चल सकते हो वो आपका बेटा फैसला है। चाहे तो आप क्लॉकवाइज चलो, क्लॉकवाइज किसको कहते हैं इंग्लिश में? घड़ी की दिशा में, एंटी क्लॉकवाइज घड़ी की विपरीत दिशा में। ऐसे ही घड़ी की दिशा को बेटा दक्षिणावर्त भी बोला जा सकता है, दक्षिणावर्त, दक्षिणावर्त का मीनिंग है घड़ी की दिशा में। चलो अब इधर तीन से घड़ी की दिशा में चले तो बताओ घड़ी की सुई तीन से छह में चली गई बेटा, ये लो। इधर तीन से चले घड़ी की सुई चली गई एक में, तो छह का आंसर आ जाएगा एक। चलो बेटा अब इधर छह के बाद घड़ी की सुई जाएगी चार में, इधर एक के बाद घड़ी की सुई जाएगी पांच में। ये लो बेटा तीनों ही आंसर कोई भी पूछा होता आप आंसर बता देते। तीन का आंसर दो, छह का आंसर एक, चार का आंसर पांच। तो ये लो बेटा आपके आंसर आ चुके हैं। तो जब भी वन कॉमन वाला अगर कोई क्वेश्चन आ गया तो आपने उसको इस तरह से बेटा सोल्व आउट करना है। चलिए एक एक एग्जांपल और करवाऊंगा, टेंशन मत लेना। अभी एक एक एग्जांपल और लेंगे, एक एक एग्जांपल। तो इधर ध्यान रखना सभी बच्चे। चलिए बेटा अब इधर आ जाओ, टू कॉमन वाला बेटा, टू कॉमन में भी वही काम करो, जो कॉमन है उस पर बेटा राउंड मार दो। ये लो दो कॉमन है, दो पर राउंड मार दिया, इधर भी दो पर राउंड मार दिया। तीन कॉमन है, तीन पर राउंड मार दिया, इधर भी तीन पर राउंड मार दिया। तो जो कॉमन है उसको राउंड कर दिया। अब सिखा रहा हूं कि जब टू कॉमन वाले सवाल आ जाए तो कैसे आंसर निकालोगे। तो इधर ध्यान रखना बेटा सभी बच्चे, आपको सोल्यूशन के लिए पीडीएफ डाल दी जाएगी बेटा थोड़ी देर तक, तो आप वहां से सोल्यूशन करके देख सकते हो। अब इधर देखो बेटा, अब इधर तो बेचारा बच गया पांच, इधर बच गया छह। ये लो बेटा ये तो इनका आंसर आ गया। इधर पांच बचा सिंगल बचा, इधर छह सिंगल बचा। तो पांच का अगर आंसर पूछा होता तो छह, छह का पूछा होता पांच। लेकिन अब बेटा अगर वो पूछ लेता कि तीन के विपरीत अंक बताओ, अब तीन का पूछ लेता तो कैसे बताओगे? इधर देखना सभी, यही सीखने वाली चीज है बेटा। अब इधर देखो टोटल अंक, इधर ध्यान देना सभी बच्चे। अब तीन का तीन खुद नहीं हो सकता बेटा, विपरीत एक कट गया, ना पांच हो सकता और ना ही छह हो सकता बेटा, क्योंकि वो तो पहले ही विपरीत हो गए ना, पांच छह के विपरीत हो गया, छह पांच के, ये दो तो हो ही नहीं सकते, ना तो पांच हो सकता तीन के विपरीत, ना छह हो सकता, ना तीन खुद हो सकता। अब इधर देखो बेटा, अब तीन के विपरीत बेटा दो भी नहीं हो सकता, तीन के विपरीत दो भी नहीं हो सकता, क्योंकि तीन के साथ दो है तो तीन के पीछे दो कैसे हो जाएगा बेटा, दिमाग लगाओ। तीन के साथ दो है यानी तीन के साथ दो है तो तीन के पीछे दो नहीं हो सकता, ना ही ये चार अंक बेटा तीन का आंसर नहीं बन सकते। तीन का आंसर ना तो तीन खुद बन सकता, ना पांच और छह बन सकता, क्योंकि वो तो पहले आंसर बन गए, ना दो बन सकता। दो क्यों नहीं बन सकता? तीन के साथ है बेटा दो, ना दो बन सकता। अब दो अंक बच गए, दो आंसर आएंगे बेटा, एक तो बच गया एक और बेटा एक और और देखो कौन सा अंक गायब है बेटा, बताओ। एक है, दो भी आपका नहीं बन सकता, तीन नहीं बन सकता, चार बेटा। तो आपका आंसर आ जाएगा एक और चार, दो आंसर आएंगे। तो जो ऑप्शन के अंदर एक और चार लिखा होगा वही आपने टिक कर देना बेटा। अब इधर अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि आपने जब टू कॉमन वाला क्वेश्चन आ जाए तो आप उसको कैसे सोल्व आउट करोगे, कैसे उसका बेटा आंसर बताओगे। सभी बच्चों के दिमाग में अच्छी तरह से सेट हो गया होगा। तो अब चलिए बेटा एक एक एग्जाम्पल और लेके चलेंगे। ये सारे बातें क्लियर हैं, अब आगे बढ़ेंगे बेटा। देखिए सभी बच्चे एक एक एग्जाम्पल और लेते हैं टू डाइस वाले बेटा। जैसे मैंने पहला क्वेश्चन लिया, लो बेटा अब मैंने इस क्वेश्चनों को ले लिया, सभी बच्चे ध्यान रखना। अब मैंने लेटर, जरूरी नहीं है बेटा एक दो तीन आएगा, वहां पर लेटर भी आ सकते हैं A B C D E F, इसी तरह रंग भी आ सकते हैं, लाल पीला गुलाबी हरा, कुछ भी आ सकते हैं। बस आपने टाइप नजर रखना है कि ये नो कॉमन का है, नो कॉमन, और ये है वन कॉमन का, और ये है बेटा आपका टू कॉमन का। चलिए अभी सिखाया ना, ये है नो कॉमन। नो कॉमन क्यों है सभी बच्चे बताएंगे। इधर देखिए बेटा, ए इसमें है, इसमें नहीं है, डी इसमें है, इसमें नहीं है, ई इसमें है, इसमें नहीं, यानी ये वाले सारे अलग हैं, ये वाले सारे, इसको कहते हैं नो कॉमन, कोई भी साझा अंक नहीं है। तो अभी मैंने कैसे आंसर निकालना सिखाया, ऊपर का ऊपर, ए का क्या आंसर आ गया सी, लेफ्ट का राइट, डी का क्या आ गया बी, और राइट का लेफ्ट, ई का क्या आ गया एफ। ये लो बेटा सारे आंसर आ गए। तो अभी सिखाया था जब भी नो कॉमन वाला अगर कोई सवाल आ जाए तो आपने कैसे करना है, ऊपर का ऊपर यानी अप का अप, लेफ्ट का राइट और राइट का लेफ्ट बेटा। तो इस तरह से आपने इसके आंसर देने हैं। चलिए बेटा अब चलते हैं वन कॉमन के अंदर। अगर वन कॉमन आ जाए तो कैसे करेंगे, सीखिएगा सभी बच्चे। तो मैंने क्या सिखाया था, वन कॉमन के अंदर जो कॉमन है उसको बेटा राउंड कर दो, उसको क्या करो, सर्कल लगा दो बेटा। चलो अब बताओ जिसको राउंड किया है उसका आंसर पूछ ले, तो आपको पता है एबीसीडी के छह लेटर लिख लो, A B C D E और एफ। अब देखो कौन सा गायब है, ए है, बी बी है, सी बी है, उसके बाद बेटा डी बी है और ई बी है, एफ गायब है बेटा। तो ए का आंसर आ जाएगा एफ आ जाएगा बेटा। तो ध्यान रखना जो कॉमन होता है, जैसे ए इधर भी था इधर, यानी ए कॉमन था, तो कॉमन का आंसर वो आता है जो इन दोनों डाइस में नहीं होता। तो एफ नहीं था, देखो दोनों में एफ, तो ए का आंसर क्या आ गया, एफ आ गया। अब चलेंगे घड़ी की दिशा में, पहले बता दिया ए से सुई किसमें जाएगी, सी में। इधर ए से सुई किसमें जाएगी, बी में, तो सी का आंसर बी आ गया। फिर इधर सी से सुई किसमें जाएगी, डी में। इधर बी से नीडल किसमें जाएगी, ई में। ये लो बेटा सारे आंसर आ गए, जो भी पूछा जाता उसका आंसर दे देते। वो पूछता ए के विपरीत अंक बताओ एफ, सी के विपरीत अंक बताओ बी, डी के विपरीत अंक बताओ ई, ई के विपरीत अंक बताओ डी, बी के विपरीत सी, एफ के विपरीत ए। जो मर्जी पूछा गया होता आप बेटा आंसर दे दोगे। चलिए अब बढ़ते हैं टू कॉमन बेटा। जब आ जाए दो कॉमन, अभी वैसे तो मैं सिखा चुका हूं, टू कॉमन के अंदर क्या करोगे, आपने राउंड कर देना है। ए को कर दिया, इधर ए को कर दिया, सी कॉमन है, इधर सी को कर दिया, बच गया क्या, इधर बचा डी और इधर बचा बी। तो डी के विपरीत कौन हो गया, डी का आंसर पूछा जाता तो बी दे देते, बी का पूछा जाता डी दे देते। अब मान लो वो उसने पूछ लिया ए का आंसर बताओ बेटा, ए का विपरीत अंक बताओ, तो अब ध्यान दो, अभी सिखाया था ना, ए के विपरीत ए नहीं हो सकता। ए का तो बताना, ए के विपरीत ए कैसे हो जाएगा, ना ही डी हो सकता और ना ही बी हो सकता, क्योंकि डी और बी तो आपस में आंसर पहले बन गए, तो ए नहीं हो सकता, डी नहीं हो सकता, बी नहीं हो सकता। ए के साथ बेटा क्या है, सी है, ए के साथ सी है तो सी भी नहीं हो सकता। तो बच गया क्या बेटा, देखो आंसर एफ और ई। ये आप बेटा ए का आंसर, दो ही आंसर आएंगे, ध्यान देना। जब भी टू कॉमन वाला सवाल आ गया तो बेटा आपको इस तरह से दो आंसर देखने को मिलेंगे। अगर डी का पूछा बी, उसका तो सिंगल आएगा, लेकिन इसके जो आपको आंसर देखने को मिलेंगे वो बेटा दो देखने को मिलेंगे। तो इसके साथ ही ये जो अपना टू डाइस वाले जो क्वेश्चन थे खत्म होते हैं बेटा। पहले मैंने सिंगल डाइस वाले खत्म करवाए, वो वीडियो पड़ी है देख लेना, नंबर वाइज देखना। फिर आपको मैंने टू डाइस वाले आज खत्म करवा दिए, तो कल की क्लास में देखेंगे बेटा कि जब तीन डाइस वाले क्वेश्चन आ जाएं तो उनको कैसे सोल्व आउट करोगे। स्टेप वाइज चलेंगे बेटा, रट्टा नहीं मारना है, यानी कितने मर्जी क्वेश्चन कीजिए आप, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बस आपने याद रखना है कि टू डाइस वाले जब भी एग्जाम में क्वेश्चन आ गए तो उनको आप कैसे सोल्व आउट करोगे, वो चीज आपने दिमाग में बैठानी है बेटा, और उस तरह से आपने उसको सोल्व आउट करने हैं। तो अब चलें बेटा आगे देखते हैं। अब मैं कुछ क्वेश्चन लिख रहा हूं प्रैक्टिस के लिए, आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो बेटा। अब इधर देखो, जैसे सपोज करो मैंने दे दिए बेटा रंग। अभी चले बेटा रंग वाले में डाउट आ सकता है किसी भी बच्चे को। जैसे मैंने ले लिया रंग, लिया मैंने लाल, यहां पर लिया पीला, यहां पर लिया हरा, यहां पर लिया नीला, यहां पर लिया बेटा संतरी, और यहां पर लिया बेटा सफेद। ये लो, ये मैंने अब क्वेश्चन दे दिया, बदल दिया, रंग डाल दिए बेटा इसमें। ये टू डाइस वाला क्वेश्चन है। अब जिसने अभी क्लास देखी है वो तो कर देगा। अब टू डाइस वाला क्वेश्चन है तो अब देखो इधर, सबसे पहले तो ये देखो कि ये नो कॉमन वाला है। नो कॉमन मीनिंग यानी दोनों में कोई भी कॉमन नहीं है, या वन कॉमन वाला है और जहां बेटा टू कॉमन वाला है। ये चीज चेक करोगे, करो। लाल रंग इसमें है, इसमें नहीं है, पीला इसमें है, इसमें नहीं है, हरा इसमें है, इस यानी ये नो कॉमन वाला है। तो नो कॉमन में आंसर कैसे दोगे? ऊपर के विपरीत ऊपर, लेफ्ट के विपरीत राइट और राइट के विपरीत लेफ्ट। चलो तो लाल का आंसर क्या आ जाएगा? ऊपर लाल और ऊपर इधर संतरी, तो लाल का तो आ जाएगा बेटा संतरी आ जाएगा, और जो आपका पीला है उसका आ जाएगा सफेद, और बचा क्या हरा, तो हरे का आ जाएगा बेटा नीला। तो ये लो आपके आंसर आ गए बेटा, ये तो आप आसानी से कर दोगे। अब मेन मुद्दा है, अगर मैं क्या करता हूं, टू डाइस वाले में आऊं बेटा, टू डाइस के अंदर क्वेश्चन लिखता हूं, ये सीखना बेटा सभी बच्चे, टू डाइस वाला सभी बच्चे सीखना इधर। जैसे मैंने लिया बेटा लाल, हरा, नीला रंग ले लिया, लाल ले लिया, यहां पीला और यहां संतरी। लो बेटा अब लेते हैं ऑप्शन, क्योंकि ये ऑप्शन से उठाया जाएगा बेटा, ध्यान देना। ए, बी, सी और डी बेटा। पहला मैंने ऑप्शन ले लिया लाल, दूसरा लिया बेटा हरा, तीसरा मैंने लिया बेटा नीला, और चौथा मैंने ले लिया बेटा सफेद। ये लो, लो बेटा ये चार ऑप्शन है। अब इधर देखना सभी बच्चे, क्वेश्चन को सीख लो सभी बच्चे ध्यान से। पहले तो जो बेटा कॉमन है राउंड मारो, इधर लाल कॉमन है, इधर लाल कॉमन है, इसको आप कहोगे वन कॉमन वाला सवाल, वन कॉमन बेटा। अब मैंने वन कॉमन में क्या बताया था, अब पूछा होता लाल के विपरीत बताओ बेटा। अब वो देखो इसमें रंग जो यहां से बेटा गायब है, अब रंग तो बहुत होते हैं, अब आपको पता है गिनती तो एक दो तीन चार पांच छह होती है, एबीसीडी भी चलो छह तक लिख लेंगे। अब रंग की तो कोई सीरीज नहीं है ना बेटा, रंग तो बहुत होते हैं। तो अब आप क्या करोगे, अब उसने पूछा लाल, अब लाल के विपरीत वो अंक आएगा जो इसमें नहीं है रंग, ये ध्यान रखना। अब लाल के विपरीत लाल नहीं आ सकता, ना ही हरा आ सकता क्योंकि हरा है, ना ही नीला आ सकता, नीला भी है उधर देखो, एक सफेद नहीं है। तो आप लाल का जो आंसर दोगे वो दोगे बेटा सफेद, यानी एक रंग ऑप्शन में आपको अलग डिफरेंट दिखाई देगा, जो ऊपर वालों दोनों डाइसों में नहीं होगा, वही उस कॉमन वाले का आंसर आ जाएगा बेटा। ये लो, अब ये टॉपिक तसल्ली से क्लियर है। बाकी वैसे ही अब घड़ी की दिशा में घूम लो, लाल के बाद घड़ी गई नीले में, और इधर लाल के बाद घड़ी गई पीले में, तो नीले का आंसर आ गया पीला।
नीले के बाद घड़ी गई हरे में और इधर पीले के बाद गई संतरी में। ये लो हरे का आंसर बेटा आपका संतरी आ जाएगा। तो ये है कि आपको इन डाइस के अंदर चाहे दे रखा हो रंग, चाहे दे रखा हो आपको एबीसीडी लेटर दे रखे हो अल्फाबेट, चाहे आपको दे रखे हो गिनती, चाहे आपको दे रखे हो।